अपना अपना योगाभ्यास ठीक से करो। जीवन धर्म क्षेत्रे कुरुक्षेत्रे, ये जीवन ही धर्म क्षेत्र है। और कर्म कर वस्तु, अपना कर्म ठीक से कर। लंबे लंबे श्वास। भगवान ने समान रूप से सबको बहुत ही अच्छा शरीर दिया। ये थोड़ा बहुत जो इसमें अंतर है जीन्स के आधार पर, जेनेटिक्स के आधार पर, डी एन ए के आधार पर, वो खाली पहचान करने के लिए कि सारे एक ही जैसे ना हो जाए। मारुति हो, टोयोटा हो, तो अपने अपने अभ्यास बटरफ्लाई कर लो, स्कंध संचालन कर लो। कोई भी गाड़ी, चाहे रेंज रोवर हो, चाहे टोयोटा की कोई गाड़ी हो, किसी भी ब्रांड का कोई मोबाइल हो, एक तरह के सांचे में एक ही तरह का फिनिश गुड निकलता। भगवान ने निन्यानवे पॉइंट नौ नौ परसेंट फिजिकल स्ट्रक्चर गर्भाशय सब माताओं के भीतर एक जैसा निर्मित किया है। जिससे इस मनुष्य का जन्म होता है वो स्त्री बीज पुरुष बीज, जिसको हम अंग्रेजी में स्पर्म ओवम बोलते हैं, उसका स्ट्रक्चर, हेल्दी स्ट्रक्चर एक ही जैसा है। अब अनहेल्दी में तो फिर कई तरह की दिक्कतें हैं, तो दोषपूर्ण स्ट्रक्चर की, कैरेक्टर की बात नहीं कर रहा। तो भी ये जो अंतर किया है प्रकृति परमेश्वर ने, और इसमें कुछ तो हमने हस्तक्षेप किया है। मनुष्य की रचना बहुत सुंदर की प्रकृति परमेश्वर ने, लेकिन इसने रोगों और विकृतियों से अपने जीन्स, अपने क्रोमोसोम्स, अपना आर एन ए, डी एन ए, ये सब बिगाड़ डाला। ये प्रकृति परमेश्वर का दोष नहीं है, ये हमने गड़बड़ झाला किया है। अब देखो, थोड़ी देर मंडूक आसन से लेकर के ऐसे करो, मंडूकासन लंबा करो। मनुष्य ने छेड़छाड़ की, प्रकृति परमेश्वर के विधान का अतिक्रमण किया। मैं तीन तरह के संविधान की बात करता हूं। पूरे देश में, दुनिया में कॉन्स्टिट्यूशन के अकॉर्डिंग रूल होना चाहिए। मैं मानता हूं दुनिया में जो भी नियम कानून विधान संविधान बनाए गए हैं वो समाज की आवश्यकता के अनुरूप ठीक ही होंगे, उनमें संशोधनों की आवश्यकता पड़ती रहती है, वो होते रहते हैं, लेकिन ये शाश्वत नहीं है। The political constitution, राजनैतिक लोकतांत्रिक संविधान का ये जो ताना बाना है ये वक्त के साथ परिवर्तित होता रहता है। जो कभी भी न परिवर्तन होने वाला अपरिवर्तनीय सार्वभौमिक वैज्ञानिक सर्वहितकारी सार्वकालिक सनातन शाश्वत कोई संविधान है तो वो वेद का विधान है, वो भगवान का विधान है, वो हमारा सांस्कृतिक संविधान है, उसका अतिक्रमण मत करना। एक है हमारा ये सांस्कृतिक सनातन वैदिक ईश्वरीय संविधान, और दूसरा है हमारा लोकतांत्रिक राजनैतिक संविधान, नियम कानून कायदे।
और फिर व्यवहारिक दृष्टि से एक प्राकृतिक विधान है, प्रकृति के अनुरूप आपको जीना पड़ेगा। वात पित्त कफ की आपकी कैसी प्रकृति है, किस देश काल परिस्थिति में आप जी रहे हो, उस प्राकृतिक विधान का तो पालन करना पड़ेगा। प्रकृति से हटोगे विकृति आएंगी।